Disadvantages of asexual reproduction. First, the contents: low genetic variability, susceptibility against diseases, and passing of deleterious mutation to the next generation. तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम बात करते हैं कि what are the disadvantages of asexual reproduction में तीन, जैसे अभी हमने कंटेंट्स में देखा है कि जेनेटिक वेरिएबिलिटी लो है, ससेप्टिबिलिटी ज़्यादा है, और इसके बाद जो रॉन्ग म्यूटेशन, डेल्टीरियस म्यूटेशन है, वो भी नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन हो रही होती है। सबसे पहले हमारे पास है लो जेनेटिक वेरिएबिलिटी। Asexual reproduction में चूँकि there is जो रिकम्बिनेशन है, जेनेटिक रिकम्बिनेशन है, वो नहीं है, मियोसिस का प्रोसेस नहीं है, क्रॉसिंग ओवर नहीं है, इस तरह से मिक्सिंग ऑफ गैमीट्स नहीं है, तो ना ही मिक्सिंग ऑफ गैमीट है। मिक्सिंग ऑफ गैमीट की वजह से फ़ायदा ये होता है कि नए कम्बिनेशन बनते हैं जीन्स के, क्रॉसिंग ओवर की वजह से जेनेटिक रिकम्बिनेशन होती है। तो अब ना ही तो जेनेटिक रिकम्बिनेशन हो रही है, ना ही मिक्सिंग ऑफ गैमीट्स हो रही है, नए जीन कम्बिनेशन ना ही आ रहे हैं। तो रिजल्ट फिर ये होगा कि जो पॉपुलेशन है उसके अंदर वेरिएशंस अपीयर नहीं हो सकेंगे, पॉपुलेशन जो है वो दैट वो जेनेटिकली ज़्यादा वेरिएबल नहीं होगी, तो सारे के सारे ऑर्गेनिज्म आपस में जेनेटिकली एक जैसे होंगे, तो उस पॉपुलेशन के अंदर हमें वेरिएशंस बहुत कम मिलेंगी। जो मिलेंगी वो इस वजह से मिलेंगी कि वो म्यूटेशंस की वजह से मिलेंगी, जबकि जेनेटिक रिकम्बिनेशन जो होती है वो इन्वॉल्व नहीं होगा वेरिएशंस में। अब म्यूटेशन की वजह से जो वेरिएशंस होती हैं वो बहुत थोड़ी होती हैं, इसलिए हम कहते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू जो पॉपुलेशन होती है वो जेनेटिकली वर्सटाइल नहीं होती है, उसके अंदर वेरिएशंस बहुत कम होती हैं। Susceptibility to the against the diseases. अब ससेप्टिबिलिटी अगर हम देखते हैं कि यानी डिफरेंट जो एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन के थ्रू, एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन के थ्रू जो पॉपुलेशन सर्वाइव कर रही है, रिप्रोड्यूस कर रही है, अब उसके अंदर वेरिएबिलिटी नहीं है। अच्छा, वेरिएबिलिटी का डिजीज़ से क्या ताल्लुक है? होता यह कि एक नॉर्मल पॉपुलेशन जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रही है उसमें कुछ एनिमल्स एक जेनेटिक कम्बिनेशन रखते हैं, कुछ दूसरा, कुछ तीसरा। तो जो एक जब भी कोई डिजीज़ अटैक करती है कुछ एनिमल्स की डेथ होती है, लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो डिजीज़ के अगेंस्ट रेजिस्टेंस रखते हैं और वो सर्वाइव कर जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब जेनेटिक वेरिएबिलिटी होगी तो कुछ एनिमल्स सर्वाइव कर जाएंगे, रेजिस्टेंट होंगे डिजीज़ के अगेंस्ट, कुछ जब वो रेजिस्टेंट नहीं होंगे। अब एसेक्सुअली में चूँकि सारे एनिमल्स एक जैसे हैं, लिहाजा जब डिजीज़ इफेक्ट करेगा या इन्वायरमेंटल कंडीशन अगर चेंज होती हैं तो इस केस में फिर क्या होगा कि जो सारे के सारे एनिमल्स जो हैं उनकी डेथ हो सकती है। तो जियोपार्डाइज, जियोपार्डाइज का मतलब है पूरी पूरी जो पॉपुलेशन है वो एक्सटिंक्ट हो सकती है if they are having same genetic combination. Disease के अगेंस्ट रेजिस्टेंस फिर क्या होती है उसके अंदर कम होगी।
जी अच्छा, डिजीज़ से हटकर इसके जो इन्वायरमेंटल वेरिएशंस अगर आ रही हैं तो फिर भी उस सूरत में भी क्या होता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान जो चूँकि नए जीन कम्बिनेशन नहीं बन रहे होते, लिहाजा चेंजिंग इन्वायरमेंट को एसेक्सुअल जो पॉपुलेशन होती है वो कम फेस कर सकती है, ज़्यादा इसको रेजिस्टेंट नहीं होती, ज़्यादा अडेप्टेबल नहीं होती है चेंजिंग इन्वायरमेंट के अंदर। अच्छा, थर्ड जो इसकी ड्रॉबैक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का वो ये है कि आमतौर पर अगर है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो फिर सिर्फ वही म्यूटेशन नेक्स्ट जनरेशन में जाएंगी जो जर्म सेल्स के अंदर होंगी, यानी जो एग या स्पर्म्स के अंदर होंगी। तो जर्म सेल लाइंस के अलावा अगर कहीं और म्यूटेशन है, स्किन के अंदर म्यूटेशन है, आइज़ में है या किसी बॉडी पार्ट के अंदर है, तो फिर वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू अगली जनरेशन को अफेक्ट नहीं करेगा, वो नॉर्मल स्पीशीज़ होगी। अब एसेक्सुअल की अगर हम बात करें, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये होता है कि आमतौर पर जो बॉडी सेल्स हैं वही नया एनिमल बना रहे होते हैं। तो अगर बॉडी सेल्स के अंदर म्यूटेशंस मौजूद हैं तो नए एनिमल्स के अंदर ऑटोमेटिकली म्यूटेशंस होंगी। इसलिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कंसेप्ट ये है कि जो जो एनिमल के अंदर जो म्यूटेशंस हैं अगर वो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहा है तो सारी म्यूटेशन आगे यंग वन के अंदर चली जाएंगी। अब मोस्टली म्यूटेशन डेल्टेरियस होती हैं, means they are not good mutations. जब गुड म्यूटेशंस नहीं है, बैड म्यूटेशंस हैं, यानी कि वो एनिमल्स को ज़्यादा जो है वो एबनॉर्मल बना रही होती हैं, तो इसका मतलब है कि एबनॉर्मल म्यूटेशंस यंग वन में ट्रांसफ़र हो रही हैं तो यानी यंग वंस भी क्या होंगे, एबनॉर्मल होंगे। दिस इज़ द ड्रॉबैक कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन थ्रू तमाम जो रॉन्ग म्यूटेशन हैं वो भी आगे यंग वंस को एज इट इज़ ट्रांसफ़र हो जाती हैं।